इस तरफ यह कंप्यूटर पड़ा है, यह मेरा ओफिस है और यह रूम है, इस तरफ बेडरूम यह अब लटके बैठे होते हैं, हमनी भाई बैठे हैं सामने और यह टीवी लो हो जाए यह बाहर कहा है लिए चोटा साइक्ल लान है, यह ग्राज लगा हुए गास पड़े पड़े हैं सामने यह फ्रंट लुक है जी यह ग्राज है फिलाल यहां पर गाड़ी तो नहीं घड़ी घड़ी घर खड़ी है यहां पर सिर्फ बस पौदे बगरा रखे हुए और यह कुछ सामान काउंटर बगरा पड़ा है रात की टाइमियां पर बाहर निकल के बैठ जाते हैं अब तो सर्ती है मौसम ठंडा हो गया अब यहां बाहर नहीं निकलते हैं इस काउंटर को उठा के अंधर करना है बखी बाहर जो है यह यह सीन है देखिए इस हाट अच्छ चारा काश्ट की वहाता है शारा लगता है मुर्गीं खा जाएंगी फुल धूंद है यह मसायों के जानुवर बैठे हैं यहोंपर हांगी कैसा लगा फिर सद्धियों के दिन अबस अभी सद्धी नहीं नहीं आ रही है अभी फुल से ठंड तो नहीं है वकि शुरू हो रही है ऐसा ऐसा ना बता रही है है कि मैंसे आ रही हूं अज तकरीबन तीन चार दिन हो गए है मौसम जो था वो इसी तरह का है सूरज नहीं नजर आया आप भी आप देखने तकरीबन एक बच चुके हैं अगर सूरज होता तो यहां सामने यानिके सर से मगरव बाली साइड को हो चुका होता यहां पर होता है लेकर सुरज नहीं नजर आ रहा रहा ना दूंद की वज़ा से तो अब कम होई है बस सुबह बहुत ज्यादा थी और आप सुनाएं आपके हाँ मौसम कैसा है कमेंट कीजिएगा दरूर अब यह मेरा जापिस है हमारा यह महां है लिया में जिला लिया पाक्सान का पंजाब का शहर है जिला एक तो वहां पहुंप है पौदे यह गर्मी से ना इस पौदे की कुछ हालत खराब हुई है अब कि पत्ते भी काटने वाले हैं कुछ यह न्याब होता है यह मैंने कल परसुन लगाया इस गंबले में गंबले से बाइर था ही बड़ा चोटा सा था जब लेके आ तो तो गरीवने एक साल का है यह अब देखे माशाला कितना बड़ा हो गया है कि जमीन में था ना इसलिए इसकी ग्रोथ बहुत अच्छी हुई है कि फुस्दूरत बहुत लगता है लेकर जिसको जिपकांटे हैं ना यह बहुत तेज है तो यह उफिस में इसलिए घर नहीं रखा घर में रखा था तो बच्चे जब भी गुजरते तो पास से तो यह का चाहिए चेडेगा ने इसको